महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय विचार मंच समृद्ध भारत और विदर्भ विचार मंच के संयुक्त तत्वाधान में कल रविवार को इजरायल फिलिस्तीन और रूस युक्रेन युद्ध के विरोध में युद्ध विरोधी विश्व शांति सम्मेलन व यात्रा 5 नवंबर 2023 शाम 6 बजे से रात्रि 9 बजे तक शगुन इवेंट रेशमबाग ग्राउंड nagpur में भरपूर सफलता के साथ संपन्न हुई। विश्व में युद्ध होते रहा है, लेकिन विश्व के बड़े देश अमेरिका, रूस, चीन इत्यादि बड़े देशों ने युद्ध होने से रोकने की बजाय अपने लाभ और हथियारों के व्यापार के लिए एक देश को दूसरे देश के विरुद्ध युद्ध के लिए भड़काने से युद्ध कराया जाता है। युद्ध कराने वाले मौत के सौदागर हैं। लाखों बच्चे अनाथ हो गए हैं, लाखों सुहागन महिलाएं विधवा हो गई हैं और माता-पिता बेसहारा हो गए हैं। अपनी शक्ति के अहंकार व हैवानियत के चलते युद्ध करने व कराने वाले देशों के राष्ट्रपति व प्रधानमंत्री को किसी ने भी कभी भी माफ नहीं करना चाहिए। महात्मा गांधी के विचार, कार्य व दर्शन को अपनाते हुए आपस में न्यायिक व वाजिब समझौता कर युद्ध तत्काल रोककर शांति व सौहार्दपूर्ण वातावरण बनाने और हिंसा व युद्ध किसी भी समस्या का हल नहीं है, ये विनम्र आह्वान विश्व शांति दूत प्रकाश आर अर्जुनवार ने किया। विश्व शांति दूत प्रकाश आर अर्जुनवार महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय विचार मंच के अंतर्राष्ट्रीय संयोजक एवं संस्थापक है। यह सनद रहे विश्व शांति दूत प्रकाश आर अर्जुनवार अनेक वर्षों से देश भर लगातार महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय विचार मंच द्वारा शांति, अहिंसा व समानता के लिए अनेक कार्यक्रमों का आयोजन संयोजन करते हुए शांति यात्रा कर रहे हैं। युद्ध विरोधी विश्व शांति सम्मेलन व यात्रा की अध्यक्षता महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय विचार मंच के अंतर्राष्ट्रीय संयोजक एवं संस्थापक विश्व शांति दूत प्रकाश आर अर्जुनवार ने किया और मुख्य अतिथि समृद्ध भारत व श्री राधा कृष्ण हॉस्पिटल nagpur के अध्यक्ष गोविंद बाबू पोद्दार, विदर्भ विचार मंच की संयोजक प्रमुख अतिथि सुनील चोखारे, योग पुरुष दादा मुनि हांडा, एमएसएमई के सहायक संचालक राहुल मिश्रा, अमरावती के सुरेश भाई झनवर व डॉक्टर चंद्र सूर्य डोंगरवार बतौर अतिथि उपस्थित थे। गोविंद बाबू पोद्दार ने विश्व में हो रहे युद्ध को तत्काल रोकने का आह्वान करते हुए युद्ध कराने वाले की कड़े शब्दों में भर्त्सना की, जबकि विदर्भ विचार मंच सुनील चोखारे ने महात्मा गांधी के विचारों पर चलने से ही देश दुनिया में शांति कायम रह सकती है बताया। उसी प्रकार दादा मुनि हांडा, राहुल मिश्रा, डॉक्टर डोंगरवार ने भी महात्मा गांधी जी के विचारों पर चलने व अपने जीवन में उतारने का आह्वान किया। युद्ध विरोधी विश्व शांति सम्मेलन व यात्रा के आयोजक महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय विचार मंच के विदर्भ संयोजक व शगुन इवेंट के संचालक गोविंद भाई राठी ने आयोजन के उद्देश्य की प्रस्तावना रखी। संचालन महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय विचार मंच के पदाधिकारी नरेश निमजे ने और आभार प्रदर्शन अहमद कादर ने किया। nagpur से BCN NEWS के लिए अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।